Hey everyone, welcome back to my channel. Students, हमने responsibility towards interest group start किया हुआ था, जो कि चैप्टर नंबर सिक्स आप सबको पता है कि मैंने पार्ट वन अपलोड किया हुआ है। पार्ट टू हम लोग पार्ट टू में हम लोग और इसके रेस्पॉन्स को पढ़ने वाले हैं। तो interest group towards interest group में हमने पढ़ा था। uh, पहला हमने देखा है रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड्स ओनर के बारे में। सेकंड हमने देखा रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड्स इन्वेस्टर्स के बारे में। और आज हम लोग देखने वाले, आज हम लोग आज के वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे फ्रॉम रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड्स कंज्यूमर। तो स्टूडेंट्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ढेर सारा कमेंट कीजिए और शेयर भी कीजिए। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड्स कंज्यूमर क्या हो, जब कोई भी फर्म, कोई भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कोई गुड्स या प्रोडक्ट या सर्विसेज बनाता है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है कंज्यूमर के टूवर्ड्स। तो जैसे कि उसे अच्छी क्वालिटी ऑफ गुड्स प्रोवाइड कराना, उसके साथ मिसलीड ना हो, उसकी सेफ्टी रहे, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इस सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। क्वेश्चन क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले आपको ये समझना ज़रूरी है कि इस, इस कौन अगर ये क्वेश्चन आता है तो उसको आपको लिखना किस तरीके से। आप पहले समझो कि एक कंज्यूमर का टूवर्ड्स क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि जो कंज्यूमर होता है ना, वो किंग होता है मार्केट का। क्यों? क्योंकि जब तक एक कंज्यूमर गुड्स को परचेस नहीं करेगा तब तक कोई भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अपना एक्सपांड नहीं कर सकता, बिजनेस ग्रो नहीं हो सकता है। तो बिजनेस जो है वो कंज्यूमर के बिना रन नहीं कर सकता, यानी कि चल ही नहीं सकता बिल्कुल। तो जो सर्वाइवल रेट और बिजनेस का ग्रोथ होता है वो किस पर डिपेंड होता है? कंज्यूमर सेटिस्फैक्शन पे। उसको किस तरीके की सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही है, सपोर्ट कैसे मिल रहा है। And the commercial organisation should win the confidence of the customer. जो भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होता है, जब वो कंज्यूमर, अभी देखो जो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं उन्होंने कंज्यूमर के कॉन्फिडेंस को गेन कर लिया है। Just because of that positive towards positive, अगर आप positive attitude towards consumer send करेंगे, जैसे अभी देखो नाइकी के शूज़ है, आईफोन है, ऐसे बहुत बड़े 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 ब्रांड्स हैं जो कि अपने सर्विसेज के लिए काफ़ी फेमस है और लोग उन प्रोडक्ट्स को अप्रिशिएट भी करते हैं, लोग ज़्यादा से ज़्यादा परचेस करना पसंद करते हैं, है ना। तो नेक्स्ट जो है हमारा, तो चलो पॉइंट डिस्कस कर। सबसे पहला जो पॉइंट है वो गुड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट को प्रोवाइड कराना कंज्यूमर्स को। देखिए द जब कोई ऑर्गेनाइजेशन क्वालिटी, कोई भी गुड्स की क्वालिटी को बनाए रखता है तो वो ज़्यादा ही ट्रेंड में रहता है। जैसे कि अभी यहाँ पे क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट है जो इंफीरियर और सबस्टैंडर्ड गुड्स को रिजेक्ट कर देता है।
है ना। एंड उन प्रोडक्ट को ही चूज़ करता है जो कंज्यूमर के लिए बेटर है। और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वो इंश्योर करता है कि कंज्यूमर को क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट प्रोवाइड हो, है ना। नेक्स्ट is fair price. तो फेयर प्राइस का हमें मतलब है कि जो आपने देखा होगा कमोडिटी, जो कोई भी कमोडिटी होती है उसमें जो एमआरपी रेट होता है, एमआरपी रेट के एक्स्ट्रा अगर आप चार्ज करते हैं तो आप जो है एक कह रहे हो, एक, एक कह सकते हो एक आप गलत चीज़ कर रहे हो। तो आप एमआरपी के रेट पे ही आप कंज्यूमर से प्राइस चार्ज कर सकते हो। अगर आपने उससे ज़्यादा किया तो आप कंज्यूमर को चीट कर रहे हो। So consumer should not be cheated by charging high price and it is not possible to fool customer at all time. आप हमेशा कंज्यूमर को बेवकूफ़ नहीं बना सकते हो। अगर प्राइस जो है वो हमेशा ज़्यादा रहेगी तो, या प्राइस हमेशा हमेशा फेयर रहेगी तो कंज्यूमर क्या हो जाएगा, आपके लिए परमानेंट हो जाएगा। और एमआरपी जो प्राइस होती है उसमें भी जो भी टैक्सेस वगैरह होते हैं वो सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं और उन पे जो, उन जो भी प्रोडक्ट है उसके पीछे उसके सारे डिटेल्स जो है वो मेंशन होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है कंज्यूमर सेफ्टी। तो कस्टमर सेफ्टी होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब कोई भी बिजनेसमैन है वो इंश्योर करता है कि मेरे प्रोडक्ट से, मेरी सर्विसेज से कंज्यूमर को ना ही एडवर्सली इफेक्ट हो, ना ही उसके हेल्थ पे उसका इम्पैक्ट जाए। तो कंज्यूमर की सेफ्टी होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट is honest. अब देखो सेफ्टी से याद आया मुझे, आप कोई मेडिसिन लो ना तो मेडिसिन के पीछे सारी चीज़ें लिखी होती है कि आपको किन बच्चों को देना है, कितना देना है। एंड प्लस अगर वो बहुत ही आ, कह सकते हो कि आ, कोई ऐसे सेंसिटिव मेडिसिन है तो वहाँ पे लिखा रहता है कि आप डॉक्टर के कंसल्ट से ही मेडिसिन को कंज्यूम करें, है ना। तो वहाँ पे कंज्यूमर सेफ्टी जो है वो मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। नेक्स्ट is honest advertisement. जो भी आप एडवर्टीजमेंट दिखाते हो वो ऑनेस्ट होना चाहिए, वो फैक्ट बेस्ड होना चाहिए, फीचर बेस्ड होना चाहिए, एडवांटेज साइड इफेक्ट बेस पे होना चाहिए। आप कोई भी तरीके का ऐसा एडवर्टीजमेंट नहीं कर सकते हो जिससे स्टूडेंट को क्या हो, मतलब सॉरी कंज्यूमर को क्या हो, मिसलीड हो। तो यहाँ पे आप, आप एडवर्टीजमेंट के थ्रू ही अपने कस्टमर्स को कन्वे करते हो अपने कमोडिटी को परचेस करने के लिए। तो हर वो कमोडिटी, हर वो कंज्यूमर अगर आप उनको फॉल, मिसलीड या वल्गर एडवर्टीजमेंट के थ्रू करते हो तो वो बिल्कुल ही प्रोहिबिटेड है, यानी कि उन्हें अवॉइड करना चाहिए। और ऐसे एडवर्टीजमेंट को आप लॉन्ग रन तक नहीं चला सकते हो। नेक्स्ट जो सर्विस आ, जो, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आफ्टर सेल सर्विस प्रोवाइड कराना। अगर आपने वारंटी के पीरियड में दिया, पहले तो गारंटी था, अब तो गारंटी कैंसिल करके वारंटी हो गया है। तो वारंटी को मेंटेन रखना, टाइम टू टाइम अपनी कंज्यूमर, अपने कंज्यूमर को अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड कराना, ये भी एक बिजनेस फर्म की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है towards consumer. Next is research and development. आप टाइम टू टाइम अपने गुड्स को, अपने कमोडिटी पे रिसर्च कीजिए, फिर उसमें डेवलपमेंट लाइए, अपने क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट को इम्प्रूव कीजिए और कंज्यूमर को फाइनल प्राइस जो आप चार्ज करते हो वो कम से कम होनी चाहिए, जिससे कंज्यूमर क्या होगा, वो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट से खुश भी होगा एंड प्लस बहुत ज़्यादा से ज़्यादा आपकी, आपकी कंपनी से परचेज भी करना चाहेगा। Seventh one is regular supply. Regular supply होना भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप रेगुलर सप्लाई नहीं करते हो तो एक सिंपल सा वर्ड है कि आपके जो कंज्यूमर है वो टूट जाते हैं। तो consumer should be supplied with the goods regular as when required by them and the commercial organization should not create artificial storage. आप ऐसा स्टोरेज नहीं होना चाहिए जो ब्लैक मार्केटिंग से हो या होर्डिंग से हो, तो इस तरीके की चीज़ें जो है नहीं होनी चाहिए। Then attend complain, अगर कोई कंज्यूमर आपकी कमोडिटीज़, आपकी कंपनी से उसने कमोडिटी को परचेस किया है एंड उसे फ्यूचर में जाके उस चीज़ में प्रॉब्लम हो रही है, तो अगर वो ग्रेवियंस फाइल करता है तो आप उसे एड्रेस करें, आप उसे देखिए, आप उसमें क्या प्रॉब्लम है, उसके जो भी चीज़ें हैं उनको welcome करें और आप अगर होता है तो सजेशन भी आप दे सकते हो। नेक्स्ट वन is training. आप देखो क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल कोई ऐसा पर्सन, जैसे मैंने वॉशिंग मशीन कभी यूज़ नहीं किया है, तो जब मैं परचेस करूँगी तो कोई जहाँ से मैं परचेस करूँगी वहाँ से एक बंदा होगा जो समटाइम पैसे चार्ज किया करता है, मोस्टली तो फ्री में प्रोवाइड की जाती हैं, तो वो आप आ, आके आपको बताएगा कि आपको ट्रेन करेगा कि आपको ऑपरेट कैसे करना है, आपको किस तरीके से काम करना है, सारी चीज़ें आपको बता के जाएगा। And the last one is avoid customer exploitation. तो कस्टमर एक्सप्लॉयटेशन कब होती है? जब आप उससे अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस करते हो या आपने उससे ज़्यादा पैसे चार्ज किए, आपने रॉन्ग इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई, ये सारी चीज़ों से कंज्यूमर एक्सप्लॉइट होता है। तो कंज्यूमर एक्सप्लॉयटेशन भी नहीं होना चाहिए। Next one is responsibility towards government. अब गवर्नमेंट के लिए कौन कौन से रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होनी चाहिए? Government regulate and control. Government क्या करता है, आपके बिजनेस को रेगुलेट करने के साथ साथ कंट्रोल भी करता है ताकि वो सिस्टमेटिक मैनर से कंट्री में चल सके, है ना। और government provide incentive and subsidies to the business as well. तो सबसे पहला आता है कि टाइमली जो है टैक्स का पेमेंट करना, ये सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो government impose various tax on types of tax like sales, income, wealth. तो ये सारे जो बिजनेसेस हैं उन्हें टैक्स टाइम टू टाइम भरना चाहिए गवर्नमेंट को। एंड प्लस किसी भी तरीके का डिफ़िकल्टी आती है, गवर्नमेंट क्या करती है, अपने अवेलेबल फंड से उन्हें हेल्प भी करती है। दूसरा आता है ओवरसीइंग रूल्स एंड रेगुलेशंस। तो जो गवर्नमेंट ने जो भी रूल्स फ्रेम किए हैं उनका पालन होना चाहिए।
ऐसा नहीं कि आप उनके अगेंस्ट जाके काम कर रहे हो। तो the business should follow the laws regarding obtaining licence for a specific business. जैसे अगर आपने लीकर का बिजनेस स्टार्ट किया है तो आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। आपने मेडिसिन का बिजनेस स्टार्ट किया चाहे किया है तो वो तब, तब, तब भी आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। फिर आप बिजनेस को कैसे ऑपरेट करते हो, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं करते हो, आप प्रोडक्ट में कोई हेर फेर तो नहीं करते हो, ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट ऑब्जर्व करती है। तो ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस ब्रेक नहीं होने चाहिए। Next is earning foreign exchange. तो government also expect from business organisation that it will earn foreign exchange by earn exporting goods. Then government require this foreign exchange for importing various goods. तो जो वैल्यूएबल जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं गवर्नमेंट वहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेन एक्सचेंज क्या है, करेंसी। अभी जैसे आपने वहाँ से वन लाख किया तो आपको आरबीआई के साथ कंसल्ट करना पड़ता है ट्रांजैक्शन को, अ, जो है इंटरचेंज करने के लिए। Next one is economic development. तो government set the target for the balance and rapid economic development of the country. So business organisation कैसे हेल्प करता है, should provide necessary cooperation to the government. Government को जो भी नेसेसरी स्टेप्स है उन, उनसे कोऑपरेट करना चाहिए। Next one is implementing social economic policy. जो भी गवर्नमेंट ने सोशल इकोनॉमिक पॉलिसी बनाई है उन्हें अपने बिजनेस में इम्प्लीमेंट करना चाहिए और उन, और उन्हें फॉलो भी करना चाहिए। नेक्स्ट, जो भी गवर्नमेंट के सजेशन है उनको भी पाल, उनका भी पालन होना चाहिए। The business organisation can provide suggestion to the government before framing policy, uh, important policy such as industrial policy, import policy, licensing policy. So suggestion are helpful framing organization friendly policy. जब गवर्नमेंट को इन्फॉर्मेशन होती है तो गवर्नमेंट उसमें अपने सजेशंस ऐड करती है, कुछ नया बताती है, जिससे जो भी चीज़ें हैं वो स्मूथली रन हो पाती हैं। Next one is no favour. So commercial organisation should not take any favour from government official by bribing, यानी कि किसी भी तरह की घूसखोरी नहीं होनी चाहिए। Next one is contributing to the government treasury. So government organization, commercial organisation must contribute the fund to the government during emergency. जब कोई भी इमरजेंसी देश में आती है, जैसे कि फ्लड हो गया, अर्थक्वेक हो गया, उस टाइम पे कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन को आगे आना चाहिए और गवर्नमेंट को पैसे डोनेट करने चाहिए, जिससे पब्लिक का भला हो सके। अब सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कम्युनिटी, सोसाइटी और पब्लिक के लिए क्या होनी चाहिए? सबसे पहला एनवायरनमेंट का प्रोटेक्शन होना चाहिए, एयर पॉल्यूशन नहीं फैलना चाहिए जो मेजर इशू है, केमिकल्स रिलीज नहीं करनी चाहिए जिससे वाटर पॉल्यूशन बढ़ता है, जितने भी कॉजेस ऑफ पॉल्यूशन है उन्हें कंट्रोल करना चाहिए। दूसरा है बेटर Better and maximum use of resources. तो जितना हो सके, जितने हमारे नेचुरल रिसोर्स अवेलेबल हैं, चाहे वो फ्यूल हो, चाहे वो वाटर हो, चाहे वो लैंड जो बाय गॉड मिलता है, हम उसे बना नहीं सकते हैं, उनका बेटर और मैक्सिमम यूज़ होना चाहिए, मतलब जितना हो सके उतना अच्छा यूज़ होना चाहिए। Next one is reservation for weaker section. जो भी आप चीज़ें बनाते हो उनके लिए एक जो है वीकर सेक्शन का रिजर्वेशन होना चाहिए। The commercial The organization is expected to serve certain position in their establishment for economically weaker section of the society to lift up the economically weaker section of, मतलब जो भी वीकर सेक्शन ऑफ लोग हैं उनको अपलिफ्ट, उनकी लाइफ को अपलिफ्ट करने के लिए उनको जॉब अगर मिलेगा तो उनकी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी होगी, जिनके, जिससे उनके पास पैसा आएगा और उनकी जो लाइफस्टाइल वो उसमें अपलिफ्ट देखा जाता है। Next one is development of backward region. अब बैकवर्ड रीजन में बहुत सारे ऐसे आते हैं जैसे कि रूरल लोग हैं, रूरल पीपल है जो, अ, जिनकी परचेसिंग पावर काफ़ी कम होती है, है ना, या ऐसे लोग जैसे, अ, वनरेबल ग्रुप के जो लोग हैं उनकी भी प-, उनकी भी कंडीशन काफ़ी कम, मतलब कम होती है, तो उनको हेल्प करना it's a responsibility of the business organisation. Employment create करना सबसे अच्छी पॉइंट है यहाँ पे, और उनकी परचेजिंग पावर को बढ़ाना। Next one is protect, protest against anti social activity. जो भी एंटी सोशल एक्टिविटी होती है जैसे वो एडवर्सली सोसाइटी को इफेक्ट करती है, so no financial help should be provide for that. जैसे अभी स्मगलिंग हो रहा है या ब्राइबिंग हो रही है, गवर्नमेंट को दी जा रही है, तो ये सारी एक्टिविटी से दूर रहना चाहिए। Next one is financial assistance. So the society expect donation and financial assistance various social cause such as eradication of poverty, literacy, illiteracy. अभी यहाँ पे ऐसे और दिया है anti drug campaign, anti noise pollution. अब देखो, अब वैसे बहुत सारे एन जी ओस हैं हमारे देश में जिनको फंड्स की ज़रूरत टाइम टू टाइम पड़ती है, जैसे वो कोई ब्लाइंड स्कूल हो, जैसे कोई भी हैंडीकैप का स्कूल हो, तो उनके लिए फंड की ज़रूरत पड़ती है। तो ज़्यादातर फंड जो अगर आपके पास एक्सेस मनी होता है या आपको हर साल कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ डोनेशन करना चाहिए। Next one is prevent congestion. So the business should avoid congestion of business in cities. अब कोई भी बिजनेस अगर हो रहा है तो वो थोड़ा सा शहर से दूर होना चाहिए जिससे कंजक्शन ना फैले, लोकेलिटी जो है वो अच्छी हो। अगर इंडस्ट्रियल एरिया है तो इंडस्ट्रियल जोन में ही इंडस्ट्रीज़ को ओपन करना चाहिए जिससे जो रेसिडेंशियल लोग हों उनको अफेक्ट ना करें। Next one is employment generation. ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन बहुत ही बड़ी चीज़ है।
अगर एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, ज़्यादा लोगों के पास जॉब होगी, यानी कि उनके लाइफस्टाइल इंप्रूव होगी, उनके पास पैसा होगा, जिससे वो अपने लाइफस्टाइल को एक्सपांड कर, एक्सपांड कर सकते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट कम होगी, पॉवर्टी कम होगी सोसाइटी में, है ना। तो ये सारी चीज़ें एम्प्लॉयमेंट जनरेशन से बढ़ेगी। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा social responsibility towards protection of environment. इसमें बहुत सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं इसको डिटेल में। तो business should be committed to protect and promote environment. अगर आप सौ पेड़ निकालते हो, सौ पेड़ निकाल, निकालते हो कि आपको इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज़ करना है, तो आपको एक हज़ार पेड़ लगाने चाहिए ताकि आपका एनवायरनमेंट प्रोटेक्ट रहे, है ना, आप किसी भी तरीके का पॉल्यूशन ना फैले। एंड बिजनेस, तो यहाँ पे देखो business extraction of raw material जो ज़मीन से निकाला जाता है, जैसे जो बाय गॉड है जो बनाया ना, बनाया जा नहीं सकता। Improper management of resources, generation of wastage, इन सारी चीज़ों को मतलब प्रॉपर मैनेजमेंट होना चाहिए, जो वेस्ट है उसको कम होना करना चाहिए, जिससे जो हमारा इन्वायरमेंट है वो इन्फ्लुएंस होता है। सो, यहाँ पे हम लोग डिटेल में बात करते हैं। So industrial in result in polluted environment, environmental pollution by generating hazardous waste has increased the risk in the environment. So environmental issues like loss of biodiversity. अब देखो आज के टाइम में जो ज़मीन की प्रोडक्टिविटी वो इतनी कम हो चुकी है कि लोगों को खाद का यूज़ करना पड़ता है प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए। ऐसे में अगर आप अपने, अ, प्रो-, अ, ज़मीन की प्रोडक्टिविटी बढ़ाना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा डिगिंग करना कम होना हो जाना चाहिए, ज़्यादा केमिकल यूज़ करना कम हो जाना चाहिए, फर्ट जो फर्टिलाइज़र आप ज़्यादा यूज़ करते हैं उसको में, उसमें भी कमी लानी चाहिए, है ना, जिसकी वजह से बहुत सारे, अ, कह सकते हैं पॉल्यूशन भी क्रिएट होते हैं, जैसे कि effect on business on environment, जैसे एयर पॉल्यूशन है, वाटर पॉल्यूशन है, इसकी अब, अ, साउंड पॉल्यूशन, बिजनेस की वजह से ये सारे पॉल्यूशन क्रिएट होते हैं, electronic gar-, garbages. So protection of environment business, benefit business from many angle such as creating awareness, लोगों में अवेयरनेस फैलनी चाहिए, then employee saving cost, loss government control. The a number of waste prevention techniques are well, available and they are commonly समझ, जैसे फोर आर है ना, तो फोर आर क्या क्या है? Reduction, reuse, recycle and recovery. तो जो आप excess use of raw material का कर रहे हो तो उसको रिडक्शन करना चाहिए, उसे ही रीयूज़ करना चाहिए, रिसाइकल करना चाहिए और रिकवरी भी करनी चाहिए। So whenever possible waste reduction in a preferable options. Then if waste is produced then every effort should be made to reuse if it is practicable. Then next, recycling is the third option.
So recycling should only consider for waste which can not reuse, और जब रीयूज़ ना हो पाए तो उसे रिसाइकलिंग जो है थर्ड ऑप्शन आता है। Then next finally it may be possible to recover the material को रिकवर, जैसे एनर्जी है उसे रिकवर कर सकते हैं। अगर आप कोई भी देखो चीज़ है, अगर आप उसका ज़्यादा टाइम तक यूज़ नहीं होते तो वो धीरे धीरे हील होना स्टार्ट हो जाती है। अब आते हैं बिजनेस एथिक्स पे। अगर आप एक बिजनेसमैन हैं तो ऐसे कौन-कौन से एथिक्स है जो आपको रिलीजियसली फॉलो करना चाहिए। तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट के बारे में जानेंगे। ये कॉन्सेप्ट क्या है? The word ethics is derive from the Greek word ethos which means character, and ethics means set of rules and principle that organization should follow. The, while the business ethic refers a code of conduct business are expected to follow while doing a business. जैसे हमारे लाइफ का एक एथिक्स होता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें झूठ बोलना पसंद नहीं होता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो गलत चीज़ें नहीं कर सकते, कुछ लोग ऐसे होते हैं, तो अलग-अलग सबके प्रिंसिपल, रूल्स एंड रेगुलेशन है लाइफ के, है ना, तो उसको एथिक्स कहा जाता है। वैसे ही बिजनेस के भी कुछ एथिक्स होने चाहिए जो हर बिजनेसमैन को फॉलो करना चाहिए। सो थ्रू एथिक्स अब standard is a set, set for the organisation to regulate their behaviour. ऐसा एक स्टैंडर्ड तो सेट होना ही चाहिए कि जो हर ऑर्गेनाइजेशन अच्छी तरीके से उसे फॉलो करे। So this help them to distinguish between wrong and right path of a business. Ethics deal with the concept such as right, wrong, good, bad, fair, unfair, just like legal, illegal, proper, improper, ये सारी चीज़ें मैं डिस्टिंग्विश प्रॉपर तरीके से हो पाए, क्योंकि एथिक्स क्या है, सोशल साइंस है। तो इसके डेफिनेशन पे आते हैं। सबसे पहले डेफिनेशन एंड्रयू ने दी है। Business ethics is the study of business situation, activity and decision where issue is right and wrong are addressed. तो बिजनेस एथिक्स एक ऐसी स्टडी, बिजनेस स्टडी है जहाँ पर रॉन्ग और राइट के बीच का डिस्टिंग्विश देखा जाता है और उस दोनों में अच्छा डिसीजन क्या है उस डिसीजन पे फोकस किया जाता है। सेकंड डेफिनेशन व्हीलर, व्हीलर्स ने दी है, ये काफ़ी अच्छी डेफिनेशन है, बट I would suggest आपको एग्जाम में पढ़ना है तो आप फर्स्ट डेफिनेशन को ही पढ़ के जाओ। फीचर्स की बात करें, सबसे पहला फीचर है कोड ऑफ कंडक्ट। सो आप बिजनेस को करते कैसे वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। So business ethics is a code of conduct, it tell what to do and what to not for the welfare of the society. क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। जैसे आजकल जो है, अ, it is my, it is my personal opinion कि वल्गैरिटी इतनी बढ़ती जा रही है, चाहे वो सीरियल हो, चाहे वो कोई, अ, वेब सीरीज़ हो, चाहे वो मूवी हो, कि आप एक छोटे बच्चे के साथ बैठ के मूवी नहीं देख सकते हो।
इतनी वल्गैरिटी आते आते जा रही है। तो भले वो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, लेकिन they should understand कि आगे आने वाला फ्यूचर जो है वो इतना बेकार हो जाएगा कि एक माँ और बच्चे के बीच में कोई डिफरेंस ही नहीं रहेगा। लोग मतलब सोचेंगे ही नहीं कि अपने मेरे बच्चों को ये नहीं पता है, ये नहीं जानना चाहिए। तो लोग अब जैसे पहले क्या था कि पहले लोगों को पता नहीं होता, अब ऐसा हो जा रहा है कि छोटे छोटे बच्चे को भी इतनी सारी चीज़ें पता है जो एक माँ बाप को नहीं पता है। तो ये एक एथिक्स आनी चाहिए कि जो आप ज़्यादा वल्गैरिटी को बढ़ावा दे रहे हो उसको उसको कम करना चाहिए। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। Another one is based on moral and social values. तो जो सोशल प्रिंसिपल है और मॉरल है उस पर बेस्ड ऑन होना चाहिए कि आप जो सोश जो सोसाइटी है उसके लिए कितना अच्छा कर रहे हो, कैसे आप उनको फेयर ट्रीटमेंट दे रहे हो और जो सोशल ग्रुप है उनको किस तरीके से प्रेजेंट कर रहे हो। अब भाई कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्री है जो काफ़ी अच्छी है, जो बच्चों के देखने लायक भी है, जिससे कुछ सीखने भी मिलता है, ऐसी चीज़ को ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए। Next, give protection to the social groups. तो जो सोशल ग्रुप्स के लोग हैं, जैसे कि कस्टमर है, कंज्यूमर है, एम्प्लॉय है, स्मॉल बिजनेसमैन है, गवर्नमेंट है, शेयर होल्डर है, क्रेडिटर्स हैं, इन सबको प्रोटेक्शन देनी चाहिए। Another one is provide basic framework. एक ऐसा बेसिक फ्रेमवर्क होना चाहिए जहाँ पे सब चीज़ फिटअप हो, जैसे कि जैसे सोशल है, कल्चरल है, economic, legal and other limited limits of business, ये सारी चीज़ों को एक अच्छे कंडक्ट में करना चाहिए। वॉलंटरी, तो बिजनेसमैन जो है वो एक्सेप्ट करना चाहिए उसके एथिक्स को और कैसे किस तरीके। देखो अभी बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन हैं जो बहुत ही, अभी तो रतन टाटा का नाम सबसे ऊपर आता है, कितने मतलब उनका एथिक्स अलग ही लेवल का है, लोग इतना पसंद करते हैं उनको, है ना। तो वो खुद से एक्सेप्ट करना चाहिए, वॉलंटरीली एक्सेप्ट करना चाहिए। Another one is require education and guidance. So businessman must be proper education and guidance before introducing business ethics. जब वो बिजनेस एथिक्स को इंट्रोड्यूस करता है एक बिजनेसमैन, तो उसे खुद को पता होना चाहिए हर चीज़ अच्छी डिटेल तरीके में, तभी वो चीज़ों को मोटिवेट कर सकता है। Another one is relative term. So business ethics change for business to business. Her business का अलग अलग एथिक्स होता है, कंट्री टू कंट्री भी अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट होता है। अभी जैसे इंडिया में ऐसे बहुत सारे अभी भी चीज़ें हैं जो लोग नहीं पसंद करते हैं, बट आप बाहर देश में चले जाओ सब चीज़ें ओपनली। जैसे मैंने अभी एक नया चीज़ सुना था, जापान में लोग पूरे कपड़े निकाल के सबके साथ नहाते हैं, और आज भी भारत में माँ और मतलब बेटे और बाप के बीच में बहुत मतलब एक दूसरे के सामने ज़्यादा इंटरेक्ट करना पसंद नहीं करते। वो आप रॉन्ग वे में बोल सकते हो और पॉजिटिव वे में बोल सकते हो, बट वो एक अच्छी चीज़ है भारत की, है ना। तो वो अलग अलग सबके, वैसे ही बिजनेस का भी अलग अलग एथिक्स होता है। जैसे जो अल्कोहल बनाता है उनके अलग एथिक्स है, जो मेडिसिन्स बनाते हैं उनके अलग एथिक्स है, है ना।
Next one is new concept. जैसे अभी एक animal movie I, it's my personal opinion, but वो इतनी वल्गर है कि आप अपने घर वालों के साथ बैठ के नहीं दे सकते हो। अब उसमें से कुछ सीन्स जो है जो सेंसर बोर्ड ने कट कर दिया है, स्टिल भी वो बहुत मतलब उसमें कुछ वल्गैरिटी है, कुछ लोग उसको पसंद कर रहे हैं, कुछ लोग नहीं पसंद है, क्योंकि सबके सब अपने अलग-अलग खुद के एथिक्स हैं। ओके, तो नेक्स्ट हम आता है हमारा आता है मोरल एंड सोशल वैल्यूज़। इस पॉइंट को हम लोग डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। अच्छा, हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, बहुत छोटा सा पॉइंट है। तो मॉरल एंड सोशल वैल्यूज़ क्या होता है? Our values are important because they help us to grow and develop. The decision we make and reflect to reflection of our value and belief, they are allowed direct to towards specific. देखो, मॉरल और वैल्यू, सोशल वैल्यू का सिंपल सा मतलब होता है आपकी कुछ मॉरल वैल्यूज़ होती है, सोशल, सोशल वैल्यूज़ भी होते हैं। आप एक ऐसे इंसान हो जो आपके समाज को गलत चीज़ को नहीं बढ़ावा देना चाहते हो। आप एक ऐसे इंसान हो जिसको सब चीज़ें पसंद है। आप एक ऐसे इंसान हो जो आपकी, जो आप एक डिवो, डिवोटिक पर्सन हो और एक आप डिवोटिक पर्सन नहीं हो, तो डिफरेंट डिफरेंट क्या होता है, एस्पेक्ट्स होते हैं लोगों के। So social value form an important part of cultural of the society. So they provide general guidelines for the social conduct. जैसे कि कुछ फंडामेंटल राइट्स हैं, पैट्रियोटिज्म है, रिस्पेक्ट फॉर ह्यूमन है, डिग्निटी है, रैशनैलिटी है, सेक्रीफाइस है, इक्वालिटी है, डेमोक्रेसी, इन सारे चीज़ों को अलग अलग तरीके से देखता है। सो मॉरल वैल्यू क्या है, is based on perception. लोगों की अलग अलग परसेप्शन है ना। मुझे मूवीज़ नहीं पसंद है because of vulgarity, किसी को पसंद होगा क्योंकि उसे, उसे मज़ा आता है। तो सबके अलग अलग मॉरल्स है, है ना। सो यहाँ पे मोस्टली जो बेस्ड होता है वो tradition, ego, honesty, integrity, family and cooperation. दोनों में, दोनों ही वर्ड में काफ़ी फ़र्क है मॉरल और एथिक्स में। So forgiveness, never hurt anyone, ये आपके मॉरल्स हो गए, है ना, खुद के बिलीफ्स है, आपके खुद का परसेप्शन है। So there should be ethics behind all the business activity. The rules and are created by society regarding what type of activity business should do and what to not do. चलते और ये सारी चीज़ें किससे बेस्ड ऑन होती है पता है? ऑनेस्टी, ट्रांसपेरेंसी, फेयरनेस, इंटीग्रिटी। अब देखते हैं क्या करना चाहिए, what has to do. So tax time time pay करना चाहिए और जो भी अदर चार्जेस होते हैं। फेयर वेज देना चाहिए अपने एम्प्लॉयज़ को, अलाउंस, अलग मॉनेटरी इंसेंटिव्स। फिर उनकी सेफ्टी भी इंश्योर करनी चाहिए। Then जो सप्लाई ऑफ गुड्स है वो अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, जो कंज्यूमर एक्सपेक्ट करता है उस रिजनेबल प्राइस पे होना चाहिए। Then give just give due respect and honour based basic rights on of consumer, जो कंज्यूमर के राइट्स हैं उनके अकॉर्डिंग चीज़ें होनी चाहिए। एंड प्रॉफिट जो है वो सोसाइटी के लिए यूज़ करना चाहिए, जैसे डोनेशन है, चैरिटी है। और क्या क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए? Do not destroy healthy competition in the market, healthy competition को डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए और चीट नहीं करना चाहिए, अपने कंज्यूमर को एक्सप्लॉइट नहीं करना चाहिए। Do not create monopoly in the market, जिससे कंज्यूमर ज़्यादा ही एक्सप्लॉइट होते हैं। Next, do not resort to hoarding और ब्लैक मार्केटिंग। ब्लैक मार्केटिंग यानी कि ब्लैक मार्केटिंग या होर्डिंग को बढ़ावा नहीं, जैसे घूसखोरी है, चोरी की चीज़ें बेचना, सारी चीज़ों को बढ़ावा नहीं देना चाहिए। Do not create secret और अनरीजनेबल प्रॉफिट। अवॉइड क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए? Unfair competition, then concentration of economic power, then agreement with fellow businessman for controlling production, distribution, price, pricing. और एक्सेप्ट क्या क्या करना चाहिए? Principle of serve first and profit next, पहले दो फिर प्रॉफिट बाद में सोचना चाहिए। फिर truth is business that customer is the king, ये बहुत बड़ी रियलिटी है किसी भी मार्केट की। Make your business just fair, human, efficient and in a dynamic way. तो यहाँ पे हम लोग वीडियो, वीडियो को एंड करते हैं। सो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी से हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में, पार्ट थ्री में। और ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में, एंड आई होप आपने लेक्चर को अच्छी तरीके से एंजॉय किया है। Thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो में।